Hello everyone, welcome to my YouTube channel. आप सभी का स्वागत है हमारे आज के इस वीडियो में। और इस वीडियो में हम RAILWAY ALP 2018 का Final Cutoff देखने वाले हैं। देखो, इससे पहले मैंने आपको CBT 1 का जो कट ऑफ रहा था 2018 में वो भी दिखाया था। उसके बाद CBT 2 का क्या कट ऑफ रहा था वो भी मैंने आपको एक वीडियो में दिखाया था। लेकिन आज मैं आपको जो है Final Cutoff दिखाऊंगा, यानी कि CBT 2 क्लियर करने के बाद, साइको क्लियर करने के बाद डीवी मेडिकल के लिए जो कट ऑफ बना था सभी इक्कीस आरआरबी का, वो कितना था। इससे भी आपको कहीं ना कहीं थोड़ा सा आइडिया जरूर मिलेगा कि किस आरआरबी में कंपटीशन कितना रह सकता है। वैसे तो 2018 से हम लोग कंपैरिजन नहीं कर सकते हैं क्योंकि 2018 में नंबर ऑफ वैकेंसी बहुत ज़्यादा थी, साथ में टेक्नीशियन की वैकेंसी भी थी और कुछ जोन में टेक्नीशियन का कट ऑफ बहुत लो भी था, कुछ में बहुत हाई भी था। तो यहाँ पे मैंने क्या किया है, सभी 21 आरआरबी का ALP का जो कट ऑफ है उसको मैंने यहाँ पर सेपरेट किया है और सिर्फ मैं आपको ALP का ही कट ऑफ दिखाऊंगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।
दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं ALP exam के CBT 1 की तैयारी करने के लिए बेस्ट बुक की, जो चक्षु प्रकाशन की तरफ से आती है। अगर आप स्टेज 1 की बेहतर तैयारी करना चाहते हैं तो आप चक्षु प्रकाशन की स्टडी गाइड ले सकते हैं। इसमें आपको मैथमेटिक्स, जनरल साइंस, रीजनिंग और करंट अफेयर देखने को मिल जाता है। 2500 से ज्यादा एमसीक्यू क्वेश्चन, साथ में 2 सॉल्व पेपर भी आपको मिल जाते हैं। नवीनतम पैटर्न पर आधारित है। अगर बात करते हैं टॉपिक्स की तो सभी टॉपिक्स यहाँ पर क्वालिटी विद क्वांटिटी कवर किए गए हैं। अगर आप लोग चाहें तो आप इन बुक्स का Combo Pack भी परचेज कर सकते हैं, जिसमें आपको असिस्टेंट लोको पायलट की स्टडी गाइड, साथ में प्रैक्टिस बुक और उसके अलावा रीजनिंग, मैथमेटिक्स और सामान्य अध्ययन की चैप्टर वाइज बुक भी देखने को मिल जाती है, जिसमें 6000 से ज्यादा एमसीक्यू आपको मिल जाते हैं। सभी के सॉल्यूशंस भी अवेलेबल हैं। इनको परचेज करने का डायरेक्ट लिंक DESCRIPTION में है, या फिर आप चाहें तो नजदीकी बुक स्टोर से भी इनको परचेज कर सकते हैं।
तो देखिए, सबसे पहले तो स्क्रीन पर आप देख सकते हैं ये CBT 1 का कट ऑफ था, लेकिन इस CBT 1 के कट ऑफ से अभी आपको कोई मतलब नहीं है। क्यों नहीं है मैं आपको बता देता हूँ। उस टाइम पर जो CBT 1 का कट ऑफ था, अगर आप देखेंगे तो मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स पे ही सिलेक्शन हो गया था। यूआर का 40-40 है, ओबीसी का आप देखेंगे 30-35, उसके अलावा एससी एसटी का बहुत कम कट ऑफ था, क्योंकि नंबर ऑफ वैकेंसी बहुत ज़्यादा थी, जिसके कारण से यहाँ पर जो है, अ, 20 गुना कैंडिडेट को सेलेक्ट किया गया था CBT 2 के लिए। तो ये कट ऑफ बहुत ही मिनिमम मार्क्स पे चला गया था, तो इसको देखकर तो कोई फ़ायदा नहीं है। उसके बाद अगर हम बात करते हैं CBT 2 के कट ऑफ की, हालांकि 2018 में CBT 2 का भी जो कट ऑफ था वो भी इतना ज़्यादा हाई नहीं था। अगर आप देखेंगे यूआर का 40, 50, 60 तक की रेंज में था और 60 से ऊपर 70 की रेंज में कोई कट ऑफ नहीं था। ऐसे अगर आप ओबीसी का देखेंगे तो 40 से 50 की रेंज में कट ऑफ था, एससी का 30 की रेंज में कट ऑफ था और एसटी का भी 25 की रेंज में कट ऑफ था। तो इससे भी आप लोग कंपैरिजन नहीं कर सकते हैं क्योंकि यहाँ पर भी कट ऑफ बहुत ही लो था और इस बार सीट्स बहुत ही कम हैं। लेकिन अगर हम बात करते हैं Final Cutoff की, तो Final Cutoff से आपको थोड़ा आइडिया जरूर मिलेगा। अब देखो Final Cutoff कैसे बनता है पहले वो समझ लो। होता क्या है कि जब आप CBT 2 देते हैं, ठीक है, CBT 2 में होता है आपका एक पार्ट ए होता है, और उसके बाद एक पार्ट बी होता है, ठीक है। तो ये जो पार्ट बी होता है तो सिर्फ क्वालिफाइंग होता है, इससे कोई मतलब नहीं। लेकिन ये जो पार्ट ए होता है हंड्रेड मार्क्स का, इसके जो आपके मार्क्स होते हैं उसमें से सेवेंटी परसेंट मार्क्स को पिक किया जाता है। जितने भी आपके मार्क्स हैं उसका सेवेंटी परसेंट लिया जाता है। और जो आपका साइको टेस्ट होता है वहां से लगभग तीस परसेंट मार्क्स लिए जाते हैं। इस तरह से ये सत्तर तीस को मिला के हंड्रेड मार्क्स में से आपकी फाइनल कट ऑफ बनती है, जो आपकी डीवी और मेडिकल के लिए रहती है। तो वही वाली कट ऑफ मैं आपको इस वीडियो में दिखाऊंगा सभी इक्कीस आरआरबी की। तो देखिए, जैसे कि मैंने आपको बताया है कि ALP की डीवी मेडिकल के लिए कट ऑफ किस तरह बनती है, और ये यहाँ पर ALP 2018 की फाइनल कट ऑफ आपके सामने है। अब देखो, आपकी सहूलियत के लिए मैंने क्या किया है, जैसे ये कट ऑफ यहाँ पे 79 लिखा हुआ है ना, तो ये 79.03 इस तरह से थी सारी कट ऑफ। तो मैंने क्या किया कि अगर मैं इसको पॉइंट्स में लिखता तो आपको समझने में थोड़ी मुश्किल होती। मैंने ये पॉइंट्स वाले सारे मार्क्स रिमूव कर दिए हैं इसके, सिर्फ मैंने जो एग्जैक्ट फिगर है उसको यहाँ पे रख लिया है। दूसरा मैं आपको बता दूं, पिछली बार जो ALP की वैकेंसी थी उसमें इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल दोनों के लिए अलग-अलग यहाँ पर जो है सीट्स अवेलेबल थी, दोनों का कट ऑफ भी अलग-अलग बना था। तो यहाँ पे मैंने जो कट ऑफ लिया है ना, वो मैक्सिमम वाला लिया है। मान लो कि किसी जोन में इलेक्ट्रिकल का कट ऑफ यहाँ पर 79 था और मैकेनिकल का 78 था, तो मैंने यहाँ पर 79 ये मैक्सिमम वाला लिया है, ताकि आपको जो है पता लग जाए कि मैक्सिमम पॉसिबिलिटी कट ऑफ की कहाँ तक है। ठीक है, उम्मीद करता हूं कि आपको समझ में आ गया होगा कट ऑफ किस तरह से है। और अगर आप लोग कहेंगे तो बिल्कुल पॉइंट बाय पॉइंट भी मैं कट ऑफ आपको दिखा दूंगा, उसका भी मैं पूरा चार्ट प्रिपेयर कर दूंगा, लेकिन अभी के लिए आप देख सकते हैं। सबसे पहले बात करते हैं अजमेर की। तो अजमेर का कट ऑफ यहाँ पर था 79 यूआर का, ओबीसी का 77, एससी का 73 और एसटी का 69। और ये बिल्कुल फाइनल कट ऑफ था। चीज मैं आपको और क्लियर कर दूं, पिछली बार यहाँ पर क्या था, वेटिंग का प्रावधान भी था, इस बार वो प्रावधान भी नहीं है। तो यहाँ पर जितनी वैकेंसीज हैं उतने ही स्टूडेंट इस बार लिए जाएंगे, ये भी आप माइंड में रखना। बात करते हैं गोरखपुर की, तो यहाँ पर यूआर के लिए 70 कट ऑफ था, ओबीसी का पैंसठ, एससी का 55 और एसटी के लिए 44 कट ऑफ था। अहमदाबाद की बात करें 69 था यूआर के लिए, ओबीसी के लिए 64, एससी के लिए 61 और एसटी के लिए 51। इलाहाबाद की बात करें 75 यूआर का था, ओबीसी के लिए 72, एससी के लिए 66, एसटी के लिए 58। बेंगलोर की बात करें 72 यूआर के लिए, 69 ओबीसी, एससी के लिए 60 और एसटी के लिए 54। भोपाल की बात करें 76 यूआर, 73 ओबीसी, 68 एससी और 65 एसटी के लिए कट ऑफ था। भुवनेश्वर की बात करें 72 यूआर के लिए, 68 ओबीसी के लिए, एससी के लिए 60 था और एसटी के लिए 57 था। बिलासपुर की बात करें 73 यूआर, 70 ओबीसी, 62 यहाँ पर एससी और 59 एसटी के लिए। चंडीगढ़ की बात करें तो 73 था यहाँ पर यूआर का, 68 ओबीसी का, 63 एससी का और एसटी के लिए 47। यहाँ पर देखो आप, यहाँ पर 44 था और यहाँ पर ये 47। एसटी का कट ऑफ कुछ जोन में बहुत ही कम था। और अगर हम बात करें एससी की, तो एससी का यहाँ पर आपको सबसे कम देखने को मिलेगा 55 ये गोरखपुर में। ओबीसी का बात करें तो अभी तक के जोन में ओबीसी का सबसे कम कट ऑफ आपको देखने को मिलेगा ये 64 यहाँ पर अहमदाबाद में। और यूआर की बात करें तो यूआर में भी 69 है यहाँ पर, बाकी सब में 70 की रेंज तक कट ऑफ जा रहा है। अब बात कर लेते हैं आगे चेन्नई की, तो चेन्नई में यहाँ पर जो कट ऑफ था आपका यूआर के लिए 72, ओबीसी के लिए 69, एससी के लिए 63 और एसटी के लिए 49। गुवाहाटी में 66 था यूआर के लिए, 60 था ओबीसी के लिए, 52 एससी, 47 आपका एसटी के लिए। जम्मू में 67 था आपका यूआर के लिए, 62 ओबीसी, 49 एससी और 39 एसटी के लिए। देखो यहाँ पर 39 तक ही जा चुका था कट ऑफ।
कोलकाता में 73 यूआर, 62 ओबीसी। और यहाँ पर देखो एससी और ओबीसी सेम नहीं है, यहाँ पर पॉइंट्स में थोड़ा सा चेंज था, लेकिन मैंने कंप्लीट फिगर लेके आपको समझाने की कोशिश की है। 47 एसटी के लिए था। मालदा में 72 यूआर, 68 ओबीसी, 61 एससी और 57 एसटी। मुंबई की बात करें 71 था आपका यूआर के लिए, 68 था ओबीसी के लिए, 64 एससी और 59 एसटी के लिए। मुजफ्फरपुर की बात करें 70 यूआर, 63 ओबीसी, 43 एससी और 47 एसटी के लिए था। पटना की बात करें 74 था आपका यूआर के लिए, 71 था ओबीसी के लिए, 67 एससी के लिए और 50 यहाँ पर था एसटी के लिए। रांची की बात करें 74 था यहाँ पर आपका यूआर के लिए, 71 ओबीसी के लिए, 59 एससी के लिए और 57 एसटी के लिए। सिकंदराबाद में 74 यूआर, 70 यहाँ पर ओबीसी, 65 एससी और 57 एसटी के लिए था। आगे बचता है सिलीगुड़ी। सिलीगुड़ी में 66 था यूआर के लिए, 60 था ओबीसी, 49 था एससी और 36 था एसटी के लिए। और तिरुवनंतपुरम में 76 था यहाँ पर यूआर के लिए, 73 था ओबीसी के लिए, 59 एसटी के लिए और 38 यहाँ पर, सॉरी, 59 एससी के लिए और 38 यहाँ पर एसटी के लिए। तो ये मैंने आपको सारे कट ऑफ दिखा दी। ये बिल्कुल फाइनल वाला कट ऑफ है। इस कट ऑफ में जिसका भी सिलेक्शन हो गया था वो डीवी मेडिकल के लिए गया था, तो आप लोग कह सकते हैं कि ये पूरी तरह से Final Cutoff था। और पिछली बार वेटिंग का प्रावधान भी था, इस बार वो नहीं है, तो उसके अकॉर्डिंग आप लोग सोच सकते हैं कट ऑफ कहाँ तक जाने की उम्मीद है। तो ये सारी चीज़ें आपको दिखाने का सिर्फ यही मोटिव है कि जिससे आपको पूरी इन्फॉर्मेशन रहे। और मैं बहुत बारीकी में एक एक चीज़ को एनालाइज करता हूँ, ये डाटा कलेक्ट करने में भी बहुत समय लगता है, तो इसलिए आप वीडियो को लाइक करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।